नमस्कार सभी को। एजुकेशनल हब बाय SWASHREE में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। हमने प्रीवियस वीडियो में व्यंजन के बारे में विस्तार पूर्वक जाना और आज हम जानेंगे संयुक्त व्यंजन के बारे में। संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं, किन व्यंजनों से मिलकर बने होते हैं और इनसे जुड़े उदाहरण। तो चलिए शुरू करते हैं। संयुक्त व्यंजन दो व्यंजनों की सहायता से बनने वाले वर्ण या अक्षर संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। हिंदी वर्णमाला में चार प्रकार के संयुक्त व्यंजन होते हैं, जो इस प्रकार हैं: छ, त्र, ज्ञ और श्र। छ क और श से मिलकर बना है, त्र त और र से मिलकर बना है, ज्ञ ज और ञ से मिलकर बना है, श्र श और र से मिलकर बना है। ध्यान रहे, संयुक्त व्यंजन में पहले स्वर, पहले शब्द में स्वर शामिल नहीं होता है और दूसरे शब्द में स्वर शामिल होता है। आइए संयुक्त व्यंजन से बने कुछ शब्द देखते हैं। क और श मिलके बना कक्ष, ई और त्र मिलके बना इत्र, य और ज्ञ मिलके बना यज्ञ, श्र और म मिलके बना श्रम। इसी तरह उदाहरण दिखाकर बच्चों को संयुक्त व्यंजन सिखाए जा सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।